जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with M S P P channel पर। दोस्तों, Daily Current Affairs का डोज शुरू करने से पहले आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहें। ठीक है, बहुत सारे इनिशिएटिव्स चलाए जा रहे हैं चैनल के द्वारा, तो उसका लाभ आपको मिल सके। ठीक है, बीस फरवरी है आज, लक्ष्य डेट याद रखिएगा बारह जून। ठीक है, uppsc प्री का जो एग्ज़ाम है, ठीक है, सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। वैसे ये ये जितनी भी आगामी परीक्षाएँ हैं सभी में ये जहाँ पर भी Current Affairs पूछा जाएगा इनमें से आपको प्रश्न हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का Daily Current Affairs का dose. Waste to wealth creation ये कार्यक्रम चलाया जा रहा है सिडबी द्वारा। ठीक है, सिडबी द्वारा पश्चिम बंगाल में चलाया जा रहा है। तो याद रखिएगा इस तरीके के प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन कार्यक्रम ये कहाँ से कहाँ चला जा रहा है ये पूछ सकता है, या फिर ये किसके द्वारा चला जा रहा है वो पूछ सकता है। तो आप याद रखिएगा सिडबी। ठीक है, सिडबी, सिडबी का आप हेडक्वार्टर बताइएगा कहाँ और इसका इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था बताइएगा। ठीक है, कमेंट कीजिएगा। ठीक है, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र, अब चूंकि ये दक्षिण एशिया का है तो भारत का भी होगा, जाहिर सी बात है। तो भारत का पहला सबसे बड़ा मतलब ये सीएनजी बायो संयंत्र, बायो सीएनजी संयंत्र है। तो ये कहाँ पे स्थापित हो रहा है? इंदौर में। एमपीपीसीएस वाले खासकर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो ये याद रखिएगा पीपीपी मोड पे बन रहा है ये, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। ठीक, पीपीपी मोड में दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र इंदौर में। Vikram Sarabhai children innovation centre ये कहाँ खोला गया? ये Gujarat university startup and entrepreneurship council द्वारा खोला गया है। इसका यूनिसेफ और युवा के सहयोग से। ठीक है, यूनिसेफ, ठीक है, याद रखिएगा ये, और युवा के सहयोग से ये बच्चों में नवाचारी प्रवृत्ति के लिए और उनको समर्थन देने के लिए। ठीक है, तो चलिए दूसरा प्रश्न बताइएगा आप, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? प्रोजेक्ट आरोहण, प्रोजेक्ट आरोहण बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऐसे जो आ, कुछ यूनिक से नाम देखने को मिलते हैं वो याद रखिएगा। ये असम सरकार द्वारा ये छात्रों के मार्गदर्शन एवं उनके कौशल को प्रखर बनाने के लिए ये शुरू किया गया है प्रोजेक्ट आरोहण। तो याद रखिएगा आरोहण और असम दोनों में आ है, तो थोड़ा सा आप उस ट्रिक से याद रख सकते हैं कि प्रोजेक्ट आरोहण और असम। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। Business leader of the year award U R J award द्वारा दिया जाता है। ये दो हज़ार बाईस का अवार्ड जो दिया गया है ये ये योहान पूनावाला को मिला है। तो याद रखिएगा business leader of the year year award जो है वो योहान पूनावाला को दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मुंबई में पहली वाटर टैक्सी का उद्घाटन किया गया है। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न पूछे ही गए हैं, आप इसमें कोई दो राय है ही नहीं। वो पहली वाटर टैक्सी, ठीक है, ये केंद्रीय पोत परिवहन मंत्री जो सर्बानंद सोनोवाल जी हैं, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। नवी मुंबई मुंबई और नवी मुंबई के बीच में चलेगा। अभी इनिशियली सात जो है ये टैक्सी चलेंगी ये, ठीक है, स्पीड मोटर बोट है ये। तो ये याद रखिएगा, पहली वाटर टैक्सी। अच्छा आप बताइएगा कमेंट करके कि पहला जो वाटर मेट्रो वाला जो सिटी है वो कौन सा है, कहाँ पर चलाई गई पहला जो है मेट्रो वाटर, ठीक है, वाटर मेट्रो या मेट्रो वाटर जो भी, वो कहाँ पर चलाया गया है, ठीक है। अभी हाल फिलहाल में ही चर्चा में भी रहा है ये, तो याद रखिए, बताइएगा, आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है। ब्रांड फाइनेंस द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है, तो उसमें जो इंश्योरेंस कंपनियां होती हैं उनकी एक लिस्टिंग जारी की गई है, जिसमें सबसे मूल्यवान जो ब्रांड है वो है पिग इंश्योरेंस, पिंग इंश्योरेंस, ये चाइना की है, ठीक है, याद रखिएगा। अपने एलआईसी जो भारत की है, लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, ये जो अपनी कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, ये अपनी है जो एलआईसी इंडिया, इसकी दसवीं रैंक है इसमें, तो ध्यान रखिएगा कितनी रैंक है विश्व में, दसवीं रैंक है ये, तो ध्यान रखिएगा इसको, मैं भी पूछ ले। कितने भारतीय शीतकालीन ओलंपिक 2022 में भाग लेने गए हैं? तो दुर्भाग्यवश मतलब आप कह सकते हैं कि एक ही इतने बड़े देश में जहां 130 135 करोड़ लोग हैं, वहां पे मात्र एक एक आदमी, एक खिलाड़ी जो है वो, एक प्रतिभागी जो है भाग ले क्वालिफाई कर पाया है। तो कुछ दिन पहले ये भी न्यूज़ में था, ये आरिफ खान है, इनका नाम याद रखिएगा, और इन्होंने दो इवेंट के लिए क्वालिफाई किया है, ये भी एक रिकॉर्ड रहा है, मतलब अभी तक कोई दो इवेंट के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाया है, तो ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। एक ही भारतीय गए हैं आरिफ खान, उनको नाम याद रखिएगा, और वो दो इवेंट के लिए क्वालिफाई किए गए हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों ये पूछा जा सकता है। पहली भारतीय कंपनी जो कि प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल कंपनी बन गई है, प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल कंपनी ये डाबर इंडिया जो बन, है ये बनी है। प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल का मतलब है कि जो ये उत्पादन कर रही है, अगर प्लास्टिक के जो भी उसको सामान यूज़ कर रही है, तो उससे कहीं अधिक जो है ये रिसाइकलिंग भी कर रही है, प्लास्टिक को इकट्ठा करके या जो भी है अपना यूज़ वो करके उसको रिसाइकलिंग भी कर रही है उससे ज़्यादा ही। तो मतलब जितना प्रोड्यूस कर रही है उतना रिसाइकिल भी हो रहा है, तो वो न्यूट्रल बन गई, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, जो जहाँ पर भी पहले शब्द आपको पहला शब्द दिख जाए वो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। डाबर इंडिया। एक नई प्रजाति क्रिम्सन रोज़ करके है, ये तितली की प्रजाति है, ये खोजी गई है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। किसकी प्रजाति है? तितली की। डिफेंस एक्सपो 2022 वाला जो मार्च में होगा, उसका वेन्यू क्या है? वो गांधीनगर में होगा। ये बहुत पहले भी अनाउंस हो गया था, लेकिन अभी चूँकि नज़दीक आ रहा है, होने वाला है, तो जस्ट ले लिया इसको Currentaffairs में, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। और Motivational Stories अगर आपको देखनी है, मोटिवेशन आपको लेना है, तो मैं एक लिंक इसमें दूंगा, चैनल का लिंक इसमें शेयर करूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें आप जाइए और बहुत ही अच्छे अच्छे Motivational Stories आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपको डेली उसमें एक दो Motivational Stories उसमें आपको मिलेंगी, ठीक है। तो ये चैनल भी आप सब्सक्राइब कर, करके और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।